भातिये रेल के गौरवशाली इतिहास में कुछ ऐसी ट्रेने हैं जो सिर्फ यात्रियों को मन्जिल तक नहीं पहुँचाती बल्कि अपने नाम से एक युग की पहचान बन जाती हैं यह कहानी है उस ट्रेन की जिसने दिल्ली से लेकर जीलों की नगरी उदयपुर तक लोगों के दिलों को जोड़ा जो राजस्थान की वीर भूमी की रफ्तार, परंपरा और आधुनिक्ता तीनों का प्रतीक रही है इस ट्रेन का नाम ही अपने आप में एक गर्व की बात है, चेतक यानी महाराना प्रताप का वो शूरवी घोड़ा जिसने युद्ध भूमी में अमरता पाई थी उसी वीरता और द्रता की भावना को आगे बढ़ाते हुए भारतीय रेल ने इस ट्रेन को चेतक एक्सप्रेस नाम दिया और फिर शुरू हुआ इसका एतिहासिक परिवर्तन, मीटर गेज से ब्रॉड गेज, डीजल ट्रैक्शन से इलेक्रिक ट्रैक्शन और एक साधारन एक्सप्रेस से एक सुपरफास्ट मौडर्न एलेचपी एक्सप्रेस तक का सफर तो चलिए, स्वागत है आपका रेल टेक इन्फो चैनल पर जहां आज हम जानेंगे चेतक एक्सप्रेस के उस रोमांचक सफर के बारे में जो 1970 के दशक से शुरू होकर 2025 के आधुनिक युक तक पहुँच चुका है बुधवार एक अक्टूबर 1979 को दिल्ली से शुरू हुई यह ट्रेन जीलों की नगरी उदैपूर के लिए रवाना हुई थी उस समय भारत के रेल मंत्री थे श्री राम सुभाग सेहां जो 14 फरवरी 1979 से 4 नवंबर 1979 तक इस पद पर रहे यह पहली ट्रेन थी जो दिल्ली से उदैपूर के बीच चलाई गई 1970 के दशक के अंध और 1980 के शुरुवाती वर्षों में जब उत्तर पश्चिम भारत की मीटर गेज रेलवे अपने उतकर्ष पर थी तब चेतक एक्स्प्रेस उन गिनी चुनी ट्रेनों में से थी जिसने दिल्ली से उदैपूर तक राजस्थान को जोडने का कार्य किया धीरे धीरे यह ट्रेन दिल्ली, अजमेर और उदैपूर के बीच ल्यापार, परियतन और संस्कृति का एहम माध्यम बन गई उस समय पूरे राजस्थान में मीटर गेज ट्रैक हुआ करता था और यह ट्रेन वाइपी स्टीम लोकोमोटिव से संचालित होती थी इसका प्राइमरी मेंटेनेंस उदैपूर में किया जाता था ट्रेन नंबर 215 अब चेतक एकस्प्रेस दिल्ली सराय रोहिल्ला से सुबह 11 बच कर 5 मिनट पर रवाना होती थी और दिल्ली कैंट रुकते हुए 12 बच कर 50 मिनट पर रेवाडी जंक्शन पहुँचती थी जहां से यह ट्रेन नौधन रेल्वे से निकल कर वेस्टन रेल्वे में प्रवेश करती थी क्योंकि उस समय आज का नौध पश्चिमी रेल्वे एन डवल्यूर क्षेत्र वेस्टन जोन के अंतरगत आता था रेवाडी से आगे बढ़ते ही ट्रेन का नंबर बदल कर 15 अप हो जाता था इसके बाद यह है अलवर, बांदिकुई, दौसा, जैपुर जंक्शन, आसलपुर जोबनेर होते हुए रात 7 बच कर 54 मिनट पर फूलेरा जंक्शन पहुँचती थी फूलेरा से आगे ट्रेन किशन घड़ होते हुए रात 10 बच कर 30 मिनट पर अजमेर जंक्शन पहुँचती थी दिल्ली से अजमेर तक यह ट्रेन एक्स्प्रेस सर्विस के रूप में चलती थी जबकि अजमेर से उधैपुर तक फास्ट पैसेंजर के रूप में अजमेर में 35 मिनट के ठहराव के बाद ट्रेन 11 बच कर 5 मिनट पर रवाना होती और फिर हटुंडी, नसीराबाद, जड़वासा, बांधनवाड़ा, सिंगावल, बिजैनगर, रूप अहेली, सरेरी, लांबिया, मांडल, भेलवाड़ा, हमीरगड, गंगरार, चंदेरिया होते हुए, चितोडगड़, सुबह 4 बज कर 33 मिनट पर पहुँचती थी यहाँ चेतक एक्सप्रैस के साथ दिल्ली खंड़वा और दिल्ली महो की स्लिप कोच अलक की जाती थी, और चितोडगड़ खंड़वा फास्ट पैसंजर में जोड़ी जाती थी खंडवा स्लिप ट्रेन में एक सेकंड क्लास, एक तीन टीर स्लीपर, एक फर्स्ट क्लास और एक लगेज कम पासल वैन शामिल थी वहीं महू स्लिप ट्रेन में केवल एक तीन टीर स्लीपर कोच लगाया जाता था चित्तौरगड से दिल्ली खंडवा स्लिप ट्रेन राद 10 बज कर 21 मिनट पर खंडवा जंक्शन पहुँचती थी चेतक एक्स्प्रेस का चित्तौरगड में लोको रिवर्सल होता था जिसके कारण इसका ठहरा 42 मिनट का होता थी यहां से ट्रेन सुबह 5 बज कर 15 मिनट पर रवाना होती और घुसुंडा, पांडोली, कपासन, भूपालसागर, मावली जंक्शन, भीमल, खेमली, देबारी होते हुए उदैपुर जिसे अब राणा प्रताप नगर के नाम से जाना जाता है और अंत में अपने अंतिम ठहराव उदैपुर सिटी पर सुबह 9 बज कर 3 मिनट पर पहुँचती थी वापसी में ट्रेन नंबर 16 डाउन चे तक एक्सप्रेस शाम 6 बज कर 23 मिनट पर उदैपुर से रवाना होती थी और रात 10 बज कर 49 मिनट पर चितोड़ घड पहुचती थी जहां महू और खंडवा की स्लिप कोचेज दोबारा जोड दी जाती थी और लोको रिवर्सल भी किया जाता था चितोड़ घड से रात 11 बज कर 35 मिनट पर रवाना होकर ट्रेन अगले दिन दोपहर 2 बज कर 50 मिनट पर रिवार्डी जंक्षन पहुचती थी जहां से वेस्टन रेलवे से निकल कर नौधन रेलवे में प्रवेश करती थी और इसका ट्रेन नंबर बदल कर 216 डाउन हो जाता था इसके बाद यह ट्रेन अपने अंतिम पड़ाव दिल्ली सराय रोहिला पर शाम 4 बज कर 45 मिनट पर पहुचती थी शुरुआत में इस ट्रेन में ऐसी कोच भी लगाए गए थे लेकिन 1975 में इन्हें हटा दिया गया बाकी नौन ऐसी कोच में फर्स क्लास, टू टीर स्लीपर, थ्री टीर स्लीपर और सेकंड क्लास शामिल थे चेतक एक्सप्रेस को खींचने वाला इंजन था वाईपी स्टीम एंजिन जिसमें वाई का अर्थ, मीटर गेज और पी का अर्थ पैसेंजर सर्विस था 1989 तक आते आते चेतक एक्सप्रेस को दिल्ली सराय रोहिला की जगह दिल्ली जंक्शन तक बढ़ा दिया गया और इसके टाइम टेबल में भी बदलाव हुआ अब यह ट्रेन दिल्ली से दोपहर 12 बज कर 35 मिनट पर रवाना होती थी और दिल्ली से बांधीकुई के बीच कई नए ठहराव जोड़े गए थे जैसे गुडगाव, पताओदी रोड, खैर्थल, राजगड और जैपुर गांधी नगर अब यह ट्रेन रात 12 बज कर 20 मिनट पर अजमेर पहुँचती थी धीरे धीरे यह ट्रेन अब अजमेर से उदैपुर के बीच पैसेंजर नहीं बलकि पूरी तरह एक्सप्रेस सेवा बन गई इसलिए इसके ठहराव घटा दिये गए अब यह ट्रेन हटुंडी, नसीरबाद, बांधनवाड़ा, बिजैनगर, मांडल, भीलवाड़ा, हमीरगड और चितोडगड जहां लोको रिवर्सल और स्लिप कोचिस का अटैच्मेंट होता था उसके बाद भूपाल सागर, मावली जंक्षन, राणा प्रताप नगर और अंत में उदेपूर सिटी पर सुबह 9 बच कर 10 मिनट पर पहुँचती थी सन 1989 भारतिये रेल के इतिहास में एक बड़ा बदलाव आया एक अक्टूबर 1989 को इंडियन रेलवेज ने पूरे देश में एक चार डिजिट यूनिवर्सल नंबरिंग सिस्टम लागू की इस सिस्टम के तहट अब हर ट्रेन को एक यूनिक चार अंकों का नंबर दिया गया जो पूरे भारत में एक ही रहेगा इस से पहले ज्यादातर ट्रेनों को केवल तीन अंकों का नंबर दिया गया था जो सिर्फ अपने अपने जोन में यूनिक होते थे मतलब यह की अलग अलग जोनों में एक ही नंबर की दो ट्रेने हो सकती थी जिससे काफी कनफ्यूजन होता था नए सिस्टम ने इस समस्या को हमेशा के लिए खत्म कर दिया इसी बदलाव के साथ चेतक एकस्प्रेस का नंबर भी बदल कर 9,615 अप और 9,616 डाउन कर दिया गया और अब इसमें फिर से ऐसी कोट्च जोड़े गए स्टीम इंजन का दौर अपने अंतिम चरण में था और अब यह ट्रेन चलने लगी थी वाइट DM4 डीजल लोकोमोटिव के साथ जो मीटर गेज पर इंडियन रेलवेज के सबसे भरोसे मंद इंजन माने जाते थे अब यह ट्रेन दिल्ली से दोपहर एक बजे रवाना होती थी और क्रमशह दिल्ली सराय रोहिल्ला दिल्ली कैंट, गुडगाम, पटोदी रोड, रेवाडी जंक्षन, खैर्थल, अलवर, मालाखेदा, राजगड, बसवा, बांधीकुई जंक्षन, दोसा, गांधी नगर, जैपुर, आसलपुर जोबनेर, फुलेरा जंक्षन, किशनगड, अजमेर, हाटुंडी, नसीराब बांधनवाडा, बिजैनगर, मांडल, भीलवाडा, हमीरघड, चित्तोरघड जंक्षन, भूपाल सागर, मावली जंक्षन, राणा प्रतापनगर, होते हुए अगले दिन सुभह 9 बज कर 15 मिनट पर उदैपुर सिटी पहुँचती थी 1995 तक आते आते दिल्ली जंक्षन पर जहां मीटर गेज लाइन थी, वहां ब्रॉड गेज का काम शुरू हो गया था इस कारण से चेतत एक्सप्रेस को अब दिल्ली सराय रोहिला से चलाया जाने लगा साथ ही दिल्ली से जैपुर के बीच भी ब्रॉड गेज कन्वर्जन शुरू हो चुका था दिल्ली से रेवाडी तक दोहरी मीटर गेज लाइन थी, जिसमें से एक ट्रैक को ब्रॉड गेज में बदला जा रहा था इसलिए चेतक एक्सप्रेस अब रेवाडी तक तो आ सकती थी, लेकिन रेवाडी से जैपुर के बीच सिंगल मीटर गेज लाइन को कन्वर्ट किया जा रहा था इस वजह से ट्रेन को रेवाडी रींगस कोड लाइन के रास्ते से जैपुर तक चलाया जाने लगा अब इस रूट परिवर्तन के कारण ट्रेन को जैपुर जंक्षन पर लोकोमोटिव रिवर्सल करना पड़ता था नए रूट पर इस ट्रेन के कुछ नए ठहराव भी जोड़े गए रींगस, श्रीमाधोपुर, नीम का थाना और नारनौल अब यह ट्रेन दिल्ली सराय रोहिला से दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर रवाना होकर अगले दिन सुभह नौ बजकर पचीस मिनट पर उदैपुर सिटी पहुँचती थी 1998 तक आते आते चे तक एक्सप्रेस का नया टाइम टेबल लागू हुआ कि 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 शींट शीडों कहा हुआ हुआ एका नहीं regulate hij को का चाहर हो कि आता है हुआ हैrim और भीस मिनट रेंप खाफियग फाला रीडों कि अद्क Deutschप्र्ट लां टालीं पर एक्सप 이제पट है KungMr. Brad उस समय ट्रेन नंबर 9944 दिल्ली एहमदाबाद एक्सप्रेस को भी रूट बदल कर वाया रींगस, जैपुर, अजमेर, उदैपुर चलाया जाने लगा था इसी साल चेतक एक्सप्रेस से दिल्ली महू और दिल्ली खंडवा स्लिप कोचिस को हमेशा के लिए डिसकंटीन्यू कर दिया गया फिर आया साल 2004 जब इस ट्रेन के इतिहास में एक बड़ा मोड आया चेतक एक्सप्रेस को अब उदैपुर सिटी तक नहीं, बलकि सिर्फ चितौडगट से दिल्ली सराय रोहिला के बीच चलाया जाने लगा क्योंकि उदैपुर चितौडगट सेक्शन पर गेज कन्वर्जन का काम शुरू हो चुका था ट्रेन अब उदैपुर नहीं जाती थी, इसलिए इसका प्राइमरी मेंटेनस डीपो भी उदैपुर से बदल कर दिल्ली सराय रोहिला कर दिया गया इसके साथ ही इसका नया नंबर बना चार हजार, साथ सो पंद्रह, अब चार हजार साथ सो सोलह डाउन, दिल्ली सराय, रोहिला, चितौडगड, चेतक, एक्सप्रेस धीरे धीरे मीटर गेज का सफर अपने अंत की ओर बढ़ रहा था और फिर 2007 में, रिवाडी और फुलेरा के बीच, गेज कनवर्जन के कारण इस ट्रेन को पूर्न तहब बंद कर दिया गया इसी के साथ, मीटर गेज की वो सुनहरी यात्रा यहीं समाप्त हो गई, जिसने एक दौर तक, राजस्थान और दिल्ली को जोड़े रखा था साल 2008 में, सत्कालीन रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव के कारेकाल में, जब रिवाडी फुलेरा और अजमेर उदैपुर सिटी सेक्शन का गेज कनवर्जन पूरा हुआ, तो चेतक एक्सप्रेस को फिर से ब्राड गेज पर चलाया गया लेकिन इस बार इसका मार्क बदल गया, अब यह ट्रेन पुराने अलवर जैपुर मार्क की जगह रेवाडी फुलेरा कॉर्ड लाइन से होकर चलने लगी दिल्चस्त बात ये रही कि इसके बाद यह ट्रेन जैपुर स्टेशन पर दोबारा कभी नहीं गयी नए मार्क के साथ उदैपुर दिल्ली सराय रोहिला चे तक एक्सप्रेस वाया अजमेर नीम का थाना और इसे नया ट्रेन नंबर मिला 2981 और 2982 शुरू में यह ट्रेन सपता हमें तीन दिन चलती थी यह ट्रेन उदैपुर सिटी से दिल्ली सराय रोहिला तक कुल 673 किलोमीटर की दूरी लगभग 12 घंटे में तै करती थी ट्रेन पहले दिन शाम 5 बज कर 20 मिनट पर उदैपुर से रवाना होती और दूसरे दिन सुबह 5 बज कर 10 मिनट पर अपने गंतव्य पर पहुँचती इसका सबसे लंबा ठहराव चित्तोडगर 20 मिनट और अजमेर जंक्शन 10 मिनट पर होता था जबकि बाकी स्टेशनों पर केवल 2 मिनट का ठहराव दिया जाता था उस समय इस ट्रेन का प्राइमरी मेंटेनेंस दिल्ली सराय रोहिला में होता था कोच कम पोजिशन में 1 सेकंड ऐसी, 1 थर्ड ऐसी, 8 स्लीपर, 6 जनरल और 2 SLR कोच शामिल थे यानि कुल 18 कोच फिर आया रेल बजट 2010 जिसमें इस ट्रेन की फ्रीक्वेंसी 3 दिन से बढ़ा कर 4 दिन कर दी गई उस समय इसका रेक शेरिंग किया गया 4705 दिल्ली सराय रोहिला सादूलपुर एक्सप्रेस के साथ जो आज की दिल्ली जोदपुर सालासर एक्सप्रेस का पुराना रूप थी रेल बजट 2011 में एक और बड़ा बदलाव आया जब चेतक एक्सप्रेस को 4 दिन से डेली सर्विस में बदल दिया गया और यह 12 नवंबर 2011 से चेतक एक्सप्रेस प्रति दिन चलने लगी उसके बाद इसका रेक शेरिंग बदल कर दिल्ली बीकानेर इंटर सिटी एक्सप्रेस के साथ किया गया इस परिवर्तन के साथ इसका मेंटेनेंस बेज भी दिल्ली से बदल कर बीकानेर जंक्शन कर दिया गया इस ट्रेन को उस समय आबू रोड शेट का डबलू डीम 3A लोकोमोटिव खींचता था जबकि कभी-कभी भगत की कोठी शेट का डबलू डीपी 4 भी लगाया जाता था फिर आया एक एतिहासिक दिन 16 जन्वरी 2021 जब पहली बार चेतक एक्सप्रेस को दिल्ली सराय रोहिला से इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव के साथ चलाया गया यह पल सिर्फ आधुनी की करण नहीं बलकि भारतीय रेल के एक नए युग की शुरुआत थी साल 2022 में इस ट्रेन का नया नंबर जारी हुआ बीस हजार चार सो तेहत्तर बीस हजार चार सो बहत्तर दिल्ली सराय रोहिला उदयपुर्चे तक एक्सप्रेस यह नंबरिंग बीकानेर डिवीजन की ट्रेनों को दर्शाती है जिसमें चार नॉर्डन, रेलवे, एनार और साथ बीकानेर डिवीजन को दर्शाता है और अब हाल ही में 17 सितंबर 2025 को इस ट्रेन को LHB कोचस से लैस किया गया है नए रेक कंपोजिशन में एक 1st कम 2nd AC, 1st AC, 5 3rd AC, 7 स्लीपर, 4 जनरल, 1 पावर कार और एक SLR कोच शामिल है यानि कुल 20 कोच इसके साथ साथ बीकानेर दिल्ली सराय रोहिला इंटर सिटी सुपरफास्ट को भी अब LHB रेक मिल गया है तो ये थी चेतक एक्सप्रेस की अब तक की पूरी यात्रा एक ऐसी ट्रेन जिसने 1970 के दशक से लेकर आज तक राजस्थान और दिल्ली के बीच अपनी पहचान और प्रतिष्ठा को बनाए रखा है चेतक एक्सप्रेस का यह सफर केवल एक ट्रेन की कहांती नहीं बलकि भारतिये रेल की बदलती तकनीक और परंपरा का प्रतीक है आज भी जब यह ट्रेन उदैपूर की वादियों से निकलकर दिल्ली के मैदानों की ओर दोड़ती है तो ऐसा लगता है मानो राजस्थान की शान और भारतिये रेल का गौरव एक साथ चल रहा हो आज जब यह ट्रेन आधनिक LHB कोचिस और इलेक्टरिक लोकोमोटिव के साथ दोड़ती है तो यह सिर्फ एक ट्रेन नहीं बलकि भारतिये रेल की तकनीकी प्रगती और इतिहास की निरंतरता का प्रतीक बन चुकी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल रेल टेक इन्फो को सब्सक्राइब करना न भूले ताकि आने वाले समय में भारतिये रेल के ऐसे ही और एतिहासिक सफरों की कहानिया आप तक पहुँचती रहे तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद